हलो दोस्तों आद हम आस्तिन की कटिंग करेंगे लंबी आस्तिन की तो मैंने इससे चार लेयर्स में फोल्ड करके रख दिया इस तरह से अब हम इस पर निशान लगाएंगे यह मेरी इसकी लंबाई साड़े उनिस है और इसकी चोड़ाई नो है तो हम मैं इसपर निशान लगा रही हूँ तो पहले में यहां पर निशान लगाऊंगे तीन इंच पर क्योंकि मैं लंबी आस्तिन बना रहे हुए तहहां से हम तीन इंच लेंगे अब हम बोटम का निसान लगाएंगे तो बोटम मैंने इसमें चार इंच रपका है और दो इंच हमारा मार्जन का हो जाएगा तो यह 6 इंच हो जाएगा तो मैं 6 इंच पर निसान लगा रहीं इसे यह मार्जन वाले निसान को यहां से हमने 3 इंच के निसान लगाया था तो यहां से हम इसे जॉइंट कर देंगे इस तरह से जॉइंट करने के बाद हम इसे काटेंगे दिख रहा होगा आपको जो मैं निसान लगा रहीं मैं तो यह से डार्क कर देरी जो आपको दिखाए देगा इस तरह से यह यह मेरी आस्तिन की हो गई कर निसान लगाया अब मैं इस पर कटिंग करूंगे आस्तिन कि बाद टूंगे और गाद कर देंगे है इस तरह से अलग कर देंगे काट कर जाएंगे तो इस तरह से मेरी स्लीप कटिन होगे या आताइ है कर देंगे वैंगे चाएंगे है